Hare Krishna friends, Kiran's Rasoi में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाने जा रहे हैं मालपुए की रेसिपी, जो Holi में बहुत ही पसंद किया जाता है और बनाया जाता है। तो हमने बनाया था तो हमने कहा लाओ आपके साथ भी शेयर कर देते हैं वीडियो को। तो चलिए अब उसकी वीडियो देख लेते हैं हमने कैसे बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम कि मावा ले लेंगे। तो हमने इसको मावे से बनाया है और मैदा और चीनी, तो घर में रखी चीज़ों से इसको बनाया है। तो सबसे पहले हमने मावा लिया है और मावे को हम ग्रेट कर देंगे थोड़ा सा, तो उससे बिल्कुल स्मूथ Batter इसका बनेगा, क्योंकि हमें तो कोई भी उसमें लम्स नहीं चाहिए, इसलिए हमको उसका स्मूथ Batter बनाना है। तो उसको हम ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए हमने ग्रेट कर लिया है और ये ढाई सौ ग्राम मावा है जो घर पे हमने बनाया था। और इसको अब क्या करेंगे हम, और यहाँ पे देखिए हमने डेढ़ सौ ग्राम करीब मैदा ले लिया है और एक कप हमने दूध ले लिया है। अब इन तीनों चीज़ों को हम क्या करेंगे कि मिक्सी जार में डालेंगे और उसको ग्राइंड करेंगे। आप इसको हाथ से भी फेंट सकते हो, लेकिन अगर मिक्सी में डाल देंगे जार में तो थोड़ा अच्छे से फिट जाता है और बिल्कुल एक सार सा रहता है, तो ज़्यादा इजी रहता है उसमें। आप चाहें तो घर पे अगर नहीं मिक्सी अवेलेबल है या लाइट नहीं है तो आप उसको हाथ से भी फेंट सकते हैं। तो हम इसमें मिक्सी के जार में डाल देंगे और हम थोड़ा डालेंगे, पहले पूरा इकट्ठा नहीं डाल देंगे। तो देखिए हमने डाल दिया, थोड़ा सा हमने बचा के दूध रख लिया और थोड़ा मैदा। तो इसको हम अभी ब्लेंड करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ देखिए हमने इसको ब्लेंड किया है और इसके बाद हम जो थोड़ा सा मैदा बचा था उसको भी इसमें ऐड कर देंगे और एक कप पूरा दूध इसमें हम ऐड कर देंगे और इसको डाल के हम फिर से इसको ग्राइंड करके, मतलब ब्लेंड करके आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए Batter हमारा बहुत अच्छा सा बन गया है, लेकिन अभी भी थोड़ा थिक है तो इसको हम थोड़ा पतला करेंगे। तो यहाँ हमने आधा कप दूध और ले लिया है और पूरे डेढ़ कप दूध इसमें लग जाते हैं यहाँ पे। तो इसको फिर हम चम्मच से मिला रहे हैं और इसकी जो कंसिस्टेंसी होगी बिल्कुल पोरिंग होगी, और अगर थिक हो जाएगा तो उसे malpua अच्छे नहीं बनेंगे और पतला हो जाएगा तो उससे बिल्कुल बिखर जाएंगे। तो हमें इतनी कंसिस्टेंसी रखनी है कि ताकि मालपुए बिल्कुल परफेक्ट बन सकें। तो थोड़ा सा मेजरमेंट का ध्यान रखिएगा और अच्छे malpua बना के तैयार करेंगे। और अगर मान लीजिए कि Batter थिक हो गया तो आप उसमें थोड़ा-थोड़ा दूध ऐड करिएगा और उसे पतला कर लीजिएगा। और अगर Batter बहुत ज़्यादा पतला हो गया तो आप उसमें मैदा डाल के मिला दीजिएगा, तो Batter बहुत अच्छा हो जाएगा। तो ये देखिए हमने इसको जार में, जार से निकाल लिया है और इसको हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने पे रख देते हैं और तब तक हम चल के चाशनी बना लेते हैं। तो गैस की तरफ चलते हैं और यहाँ आपके पास कोई पैन या भगोना जो भी हो, आप उसमें दो कटोरी चीनी ऐड कर दीजिए। वज़न में ये ढाई सौ ग्राम चीनी है और दो ही कटोरी पानी ऐड करना है। तो जब तक चीनी हमारी पूरी अच्छी तरह से घुले नहीं तब तक इसको हमें पकाना है और कोई एक दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, केवल इसको हमें बिल्कुल जैसे हनी होता है चिपचिपा सा, उस तरह का हमें इसको रखना है। तो अभी देखिए गैस की फ्लेम को हमने हाई कर दिया है।
इसके बाद इसमें इलायची डालेंगे हम। तो यहाँ पे हमने पाँच इलायची ले लिया था, उसका छिलका हटा दिया है, उसको दरदरा कूट के इसमें डाल देंगे। और दस से बारह हमने केसर के धागे ले लिए हैं। तो अगर केसर के धागे हों तो आप यूज करिएगा, नहीं हो तो फूड कलर मत डालिएगा, क्योंकि वो नुकसान ही करेगा, फ़ायदा तो करेगा नहीं। तो चलिए चाशनी को चेक कर लेते हैं। चाशनी हमारी बिल्कुल अब हो चुकी है, तो इसको हम दिखाते हैं। देखिए बिल्कुल उंगलियों में चिपचिपाहट हो और कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है। तो अभी चाशनी हमारी हो चुकी है, गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और Batter हम अपना देख लेते हैं। तो Batter देखिए हमने यहाँ पे रख दिया है और इधर हमने तेल भी रख दिया है पैन में गर्म होने के लिए। तो तेल चेक कर लेते हैं। तो उसमें बुलबुले डाले अच्छे से हो रहे हैं, तो ऊपर आ जा रहे हैं। तो देखिए हमने कलछी से डाला है, इसमें पुए का शेप दे दिया, वो अपने आप से शेप हो गया, फैल गया। तो इसका Batter बहुत ही अच्छा है। तो इस तरह का Batter हो तो मालपुए बहुत अच्छे बन के तैयार होते हैं। और डाल के तुरंत से आपको चम्मच से नहीं हिलाना है, कम से कम उसको एकदम medium flame, low medium flame रहेगी और उसको कम से कम दो मिनट तक जब तक पीछे ब्राउनेस नहीं दिखने लगे तब तक हम इसको नहीं पलटेंगे। और पलटने के लिए आप किसी चम्मच या उससे मत पलटिएगा, क्योंकि जब तेल भरा रहता है तो छटकने का डर रहता है, आप बिल्कुल जल जाएंगे। तो आप चिमटे से आसानी से पकड़ के उसको उलट पलट दीजिए, तो उससे बड़े आसानी से पलट जाते हैं और कोई जलने का डर नहीं रहता है। और ये देखिए दोनों तरफ से अच्छा गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अच्छी तरह से सिक चुका है। तो इसको क्या करेंगे कि अब हम इसका तेल ऐसे दबा के जो एक्स्ट्रा है उसको बाहर निकाल देंगे और उसके बाद इसको तुरंत चाशनी में डाल देंगे। तो इनको देखिए हमने निकाल लिया है और इनको चाशनी में डाल दिया है। अब चलिए दूसरे बैच का भी हम इसी तरह से तल लेते हैं। तो आप मालपुए अपने शेप में छोटा बड़ा जैसे भी आपको पसंद हो उस तरह से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप ये स्पेस अगर जितना उतना मालपुए इसमें डाल दीजिए। तो हमारे में तीन शेप आ गया तो हमने तीन डाल दिया और ऊपर से थोड़ा तेल ऐसे ऐसे उछालते ताकि ऊपर का भी पक जाए। और उसके बाद जब ब्राउन हो जाए तब हम इसको चिमटे से पलटेंगे, क्योंकि अगर उससे पलटेंगे तो छटकने का डर नहीं रहेगा तेल और जलेगा नहीं कोई। और पौनिये से दबा के हम उसको निकाल लेंगे, फिर चाशनी में इसको डाल देंगे। चाशनी हमारी हल्की गर्म ही रहेगी तभी इसमें डालेंगे, ताकि बिल्कुल मालपुए चाशनी को पी लेता है। तो चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए हमने इसको सर्व कर दिया है और थोड़े से हमने पिस्ता गार्निश कर दिए हैं। तो पिस्ता की कतरन हमने काट लिया था और थोड़े से बादाम काट लिए थे और ऐसे लगा के उस पर से थोड़ी चाशनी गिरा दी। तो बिल्कुल टेस्टी सा malpua घर में बन के तैयार है और आप इनको बनाइए, बहुत ही अच्छी सी रेसिपी है। तो चलिए इसको तोड़ के दिखाते हैं हम। तो ये बहुत ही सॉफ्ट सा malpua देखिए बिल्कुल जूसी सा बना है और बहुत ही सॉफ्ट है। तो जल्दी से आप इसको बनाइए इस त्यौहार में और अपनी फैमिली के साथ इसे एंजॉय करिए। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है फ्रेंड्स तो जल्दी से Subscribe कर दीजिए, वीडियो को Like and Share करिए और मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Hare Krishna, Radhe Radhe.